वाडी पुलिस स्टेशन क्षेत्र में आने वाले आठवां मील पर एक विधवा महिला के साथ जबरदस्ती करने का मामला सामने आने से सनसनी फैल गई। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार आरोपी अंबेडकर नगर तक्षशिला बुद्ध विहार के पास आठवां मील दवला मेटी निवासी राजू सीताराम बघेल उम्र 30 बताया गया। आरोपी राजू ने शनिवार रात को साढ़े दस बजे के दौरान महिला के घर के किचन के दरवाजे की कुंडी तोड़ी व घर में प्रवेश किया। महिला बेड पर बैठी थी। नशे में धुत राजू ने महिला का मुंह दबाया व जबरदस्ती करने लगा। महिला चिल्लाई तो पड़ोसी लोग जमा हुए। तब राजू ने महिला को धमकी दी कि किसी को बताना नहीं। इस बात की जानकारी महिला ने अपने भाई को दी। भाई मौके पर पहुंचा व आरोपी की धुलाई की। आरोपी ने महिला के भाई को भी जान से मारने की धमकी दी। महिला का भाई सामाजिक कार्यकर्ता है। रात होने से महिला ने घटना की जानकारी रविवार को सुबह वाड़ी पुलिस स्टेशन को दी। पीआई प्रदीप सूर्यवंशी ने मामले की गंभीरता को देख तुरंत आरोपी राजू को धर दबोचा। बताया गया कि महिला पहले पुणे में रहती थी, गांव में आई तब लॉकडाउन लगने से यहीं पर रह रही है। महिला को पति नहीं होने से अकेले ही भाई के सहारे रहती थी, लेकिन पड़ोसी राजू ने उस पर बुरी नजर डालने का प्रयास किया। फिरियादी महिला की शिकायत पर आरोपी राजू सीताराम बेगले के खिलाफ कई धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। आगे की कार्रवाई वाड़ी पुलिस कर रही है। वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.